जी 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 अनुद्राचारे जी देखिए एक चीज होती है वैज्ञानिक सोच एक समय था प्राचीन समय में जब मनुश्य कपड़े भी नहीं पहनता था दीरे दीरे करके हम एवॉल्व हुए समाज बना गाउं बना शेहर बना देश बना तो वैज्ञानिक सोच को तो आपक कर रहे हैं कि जो चीज शुरू से शुरू आ रही है उसको कॉंटिनुवेशन में फॉलो करें मैं कम्मिनिस्ट हूं हाँ मैं नहीं मानता अस्तित्व को ईश्वर के भाई सुरू से कहा जा रहा है कि जिसने हमें जनम दिया वो माता है क्या आप माता को तो मानते हैं फिर कहते हैं कि इश्वर ने श्रिष्टी की रशना की तो फिर मैं आ जाओंगा इश्वर को किस ने बनाया तो यह डिवेट अनंत हो जाएगी इसका उतर ना ज्यान के पास है अभी और ना किसी मनुष्य के पास अलग अलग धर्म गुरू अपने अपने हिसाब से अपनी लॉजि जाहिया पहले महा भारत में सूत्पुत्र कहके करन का आप मान हुआ मैं आपको अनेकों उदाफारण दे सकता हूँ जिसमें जाती विवस्था जिसको आप सनातेनी समाज कहते हैं उसका शबरी का के बेर रही है क्या आप यह चाहते हैं कि यह ववस्था रहे आपके सवाल क चली आ रही है मा की परंपरा यह मेरी मा है क्यों माने हर पुरानी परंपरा को आप नकार देंगे तो राम सेतु भी पुराना उसे भी नकार दीजिए राम का स्थित्व लोग नकारते हैं तो हर चीज नकार देने से तो कुछ ना बचेगी ना फिर हम क्यों हमने तो महात्मा गांधी राम के कोई हुए ही नहीं भाई वो तो इतिहास जो कहेगा मानना पड़ेगा ना इतिहास कहता है कि महातमा गांधी हुए हैं इतिहास कहता है कि आप मैंसे किसी ने प्रच्वीराज चौहान को देखा सेवाजी को देखा आपने किसी ने देखा जासी किरानी को देख पर नहीं देखा इससे ये सिद्ध थोड़ी होता कि नहीं जी नहीं थे भाई इतिहास पढ़ा है ना यदि आज की इतिहास को माने पहले तो आप एक इतिहास मान रहें एक नहीं मान रहें ये गलत बात जी अब जाती बात पर दूसरा सवाल कीजिए मेरा बड़ा क्लियर प्रशन था कि पुरानी आप विवस्था की बात करते हैं पुरानी विवस्था तो सनातिनी जिसको समाज आप कहते हैं उसमें जाती वाद भी था लेकिन जाती वाद नहीं था सरकार जाती वाद तो नेताओं ने घुसाया है जातिया विवस्था के लिए खड़ी हैं ये सारे लोग ये देखो कैमरे वाली विवस्था पग है क्या इन सब के बिना आप सब के बिना यहां मंचासन हो सकता है ये विवस्था रही है ना ब्रामाण कोई है नहीं छत्री कोई है नहीं ये जाती विवस्था है ब्रामाण जो वेद पढ़ा है वेद करती हैं एक व्यक्ति की तो सब के साथ कंधी से कंधा मिलाकर खड़ा रहा है वो शूद्र शूद्र कोई अच्छूत नहीं है यदि अच्छूत होता तो राम शबरी के घर क्यों जाते और निशाद बात प्याहंगा भी है शडयंत्र बता हूँ इन्हों ने पूचा भाईया लिए कि हमारे देश के राजांब को आपस में लडा लडा के खुब सासन किया उन लोगों ने उन अंग्रेजों को ने अक क्रांताओं ने हम भारती लोगों को आपस में लड़ाया और जातवाद का जहर घोला और आज तक हम उसके शिकार हैं आज तक लड़ रहे हैं मैं कठाओं में इस बात को बोलता हूं हम चारों एक पिता की संतान है ब्राम वेद का बचन कहता है कि ब्राम्हनो श्यमुखमासी दबाहू रा अब देखी उत्तती एक से हुई मतरब चारों के पिता तो एक हुए ना जब चारों का बाप एक है तो तुम चारों भाई उए न और चारों भाई हुए तो कौन बड़ा और कौन चोटा मिलए is chess podcast तक तकर सौब एक सवाल पूछता ताथ हैं लेकिन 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 मेरे पा झाल झाल